Hello everyone, welcome back to my official YouTube channel Rozgar with Naveen. दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज है क्योंकि Airport में आ चुकी है सीधी भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एयर इंडिया की Airport की सीधी और नई भर्ती के बारे में, जो कि इस साल 2024 की नई वैकेंसी है। दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहां पर एयर इंडिया की तरफ से जारी कर दिया गया है। अगर आप भी Airport में नौकरी करना चाहते हैं तो इस वैकेंसी के लिए आज ही अप्लाई कीजिएगा। आवेदन इसके शुरू हो चुके हैं और इस वैकेंसी के लिए केवल टेंथ क्लास पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी रहते हैं, किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, तो आप सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं Airport की इस वैकेंसी के लिए। तो दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आपका एग्जाम भी नहीं होने वाला है, बिना एग्जाम के बिल्कुल सीधी भर्ती के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। तो इस वैकेंसी के लिए किस प्रकार अप्लाई करना है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, प्रोफाइल क्या है, एज लिमिट क्या है, सैलरी आपको कितनी मिल रही है, सारी जानकारी आपको आज ही के वीडियो में मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो लाइक करके दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ दोस्तों को भी जानकारी हो। और दोस्तों रोजाना Government Job की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी का बेल आइकन दबा करके ऑल कीजिएगा ताकि रोजाना आपको नई जॉब की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Airport सीधी भर्ती 2024 के बारे में। तो Airport की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है एयर इंडिया की तरफ से है, यानी कि AIATSL की तरफ से है। इस साल 2024 की नई वैकेंसी है जिसका नोटिफिकेशन यहां पर जारी हो चुका है। ये रहा नोटिफिकेशन और यहां पर ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। ठीक है, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको भर के सबमिट करना होगा। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले क्वालिफिकेशन की। तो यहां पर केवल कम से कम tenth class pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आप टेंथ के अलावा twelfth, graduate, diploma, degree, ITI pass भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है। और सबसे शानदार और अच्छी बात यह है कि इसी महीने में 8 से 13 जनवरी को आपको जो है हाथों हाथ यहां पर ज्वाइनिंग मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, बिल्कुल ठीक सुना आपने कि 8 से 13 तारीख तक में आपको यहां पर हाथों हाथ ज्वाइनिंग मिलेगी इसी जनवरी के 2024 के महीने में। ठीक है, तो अगर आप भी इसी महीने के अंदर नौकरी पाना चाहते हैं, हाथों हाथ ज्वाइनिंग पाना चाहते हैं, तो इसके लिए अप्लाई जरूर कीजिएगा। मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी अप्लाई कर सकती हैं। तो अप्लाई जो है आपको कैसे करना है, चलिए पूरा का पूरा प्रोसेस आपको समझा देते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। दोस्तों ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है Rozgar with Naveen dot com. यहाँ पर आपको रोजाना Government Job की जानकारी सबसे पहले दी जाती है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है रोजाना हमारी वेबसाइट पर विजिट करते रहें। ठीक है, नई जॉब की जानकारी सबसे पहले वहां पर दी जाती है। तो हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर Rozgar with Naveen dot com पर और आज हम बात करेंगे Air India air transport services limited की नई वैकेंसी के बारे में, जो कि AIATSL की तरफ से है, यानी कि Airport की वैकेंसी है। दोस्तों मल्टीपल जॉब से यानी कि ग्रुप डी से लेकर के टॉप लेवल तक की वैकेंसी यहां पर निकाली गई है। तो डाइंग टर्मिनल मैनेजर की पोस्ट है, ड्यूटी ऑफिसर की है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, जूनियर ऑफिसर की है, रैम सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, Utility agent and ramp driver की है और हैंडी वुमेन की है, ठीक है। मल्टीपल जॉब्स हैं, एक सौ तिरपन पोस्ट पर वैकेंसी है और अप्लाई करने का प्रोसेस आप देख सकते हैं केवल वॉक इंटरव्यू के थ्रू रहेगा। तो ना तो आपको बाय पोस्ट अप्लाई करनी है, ना ही आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, सिर्फ इंटरव्यू के माध्यम से ही आपको यहाँ पर फॉर्म भर के सबमिट करना होगा हाथों हाथ, ठीक है। हाथों हाथ आपका इंटरव्यू होगा, हाथों हाथ आपको फॉर्म डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं और हाथों हाथ आपको ज्वाइनिंग लेनी है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सिलेक्शन का प्रोसेस रहेगा उसमें फिजिकल टेस्ट होगा और आपका केवल इंटरव्यू होगा। सैलरी सत्रह हजार आठ सौ पचास से लगभग साठ हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से पचपन है और यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए केवल पाँच सौ रुपये का चार्ज है, जिसका पेमेंट आपको डिमांड ड्राफ्ट के डीडी के द्वारा करना है, बाकी एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं टेंथ क्लास पास से लेकर के आईटीआई, ट्वेल्थ और डिप्लोमा डिग्री पास सभी कैंडिडेट्स के लिए जॉब है, अप्लाई कीजिएगा। सीधा वॉक इंटरव्यू के थ्रू अप्लाई करना है। आठ जनवरी से तेरह जनवरी तक आपके इंटरव्यू चलेंगे और इंटरव्यू के समय आपको क्या क्या लेके जाना है तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्लिक कर दीजिएगा, आपके सामने ये नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये नोटिफिकेशन को आपको सबसे पहले चेकआउट करना है, ठीक है। यहाँ पर सूरत स्टेशन के लिए आप देख सकते हैं सूरत का जो Airport है उसके लिए आपको यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है और यहाँ पर हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग डेट दे रखी है, अलग अलग टाइमिंग दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आठ जनवरी से लेकर के आपके इंटरव्यू शुरू हो जाएंगे। टाइमिंग सुबह साढ़े नौ से साढ़े बारह बजे तक रहेगी, सभी का टाइमिंग एकदम सेम रहेगा, बाकी डेट अलग अलग है, ठीक है। तो तेरह जनवरी तक आप जो है इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं, ठीक है। वहीं दोस्तों आप देख सकते हैं सूरत इंटरनेशनल Airport के लिए वैकेंसी है, तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा एड्रेस दे रखा है, इसी एड्रेस पर आपको जाना होगा। इंटरव्यू के समय आपको ये नोटिफिकेशन को लेके जाना होगा नीचे, क्योंकि इसके एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको दिया गया है। और यहाँ पर मेल फीमेल सभी कैंडिडेट से आवेदन मांगे जा रहे हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कहाँ से वैकेंसी है, एयर इंडिया की तरफ से है, ठीक है, सूरत Airport के लिए, ठीक है। तीन साल के फिक्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसी है, आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है एक्सटेंड भी किया जाएगा। और ग्राउंड स्टाफ की वैकेंसी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर सैलरी साठ हजार रुपए तक आपको मिल रही है, एज लिमिट मैक्सिमम पचपन साल तक है, ठीक है। तो हैंडीमैन हैंडी वुमेन के लिए भी वैकेंसी है, तो आप दसवीं पास है तो आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी जानकारी दे रखी है, आप देख सकते हैं टेंथ स्टैंडर्ड यानी कि दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, सैलरी आपको इतनी मिलने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे आपको आना होगा, सबसे पहले आपको बता दें नीचे आपको आना है, ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, इसको आपको भरना होगा और आपको इंटरव्यू के समय लेके जाना है, वहीं पर ही हाथों हाथ सबमिट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो नाम देना है, यहाँ पर आपकी फोटोग्राफ लगानी है, ये तो आपका ऑफिस यूज के लिए है, आपको ये नहीं भरना है, ठीक है, आपको नीचे का भरना है। और यहाँ पर आपका नाम यानी कि first name, middle name, last name, आपके पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपका एड्रेस क्या है, आपकी बर्थ प्लेस क्या है, ठीक है, और आपका पिन कोड, स्टेट क्या है, आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, आपका जेंडर क्या है, कैटेगरी क्या है, नेशनलिटी, रिलीजन क्या है, मदर टंग क्या है, पेन नंबर क्या है, आधार नंबर क्या है, कैटेगरी कम्युनिटी क्या है, मतलब कि आपकी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, यानी कि कम से कम दसवीं क्लास पास से लेकर के मैक्सिमम जो भी आपके पास में क्वालिफिकेशन है, जैसे कि दसवीं, बारहवीं, diploma, ITI, NCVT, graduate, post graduate, B BTech, MBA, जो भी आपके अगर आपके पास है तो वो आप डाल दीजिएगा। अगर मान लीजिए आपके पास केवल दसवीं की ही मार्कशीट है, दसवीं का ही आपके पास में सर्टिफिकेट है, तो यहाँ पर केवल दसवीं का रिजल्ट का जो भी अपडेट है आपका, जैसे कि यूनिवर्सिटी बोर्ड क्या है, आपने कब से कब तक पास आउट किया है, आपका समय कितना था, परसेंटेज कितने आए थे, वो सब आपको जानकारी डालनी होगी, ठीक है। केवल 10वीं पास की इन्फॉर्मेशन भी आप दे सकते हैं, अगर आप 12वीं पास की भी है तो वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ठीक है, आपकी कौन सी लैंग्वेज आपको आती है, लिखना पढ़ना बोलना, वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। अगर हिंदी आती है तो राइट का निशान लगा देना है तीनों पे, और इंग्लिश आती है तो तीनों पे राइट का निशान लगा दीजिए। अगर आपको इंग्लिश जो है सिर्फ पढ़ना आती है तो राइट यहाँ लगा दीजिएगा, बोलना नहीं आती तो आप क्रॉस लगा दीजिएगा, लिखना आता है तो यहाँ पर आप राइट लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्पेशल जो भी लैंग्वेज है आपकी, जो भी आपकी लोकल लैंग्वेज है, जैसे कि मराठी आती है, पंजाबी आती है, मारवाड़ी आती है, गुजराती आती है, जो भी आती है वो आप यहाँ पर लिखना पढ़ना बोलने में राइट कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं, यहाँ पर आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आपके पास में कोई भी एक्सपीरियंस है किसी भी फील्ड का तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, अगर नहीं है तो इसे खाली छोड़ दीजिएगा, ठीक है। वहीं दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस है लाइट मोटर व्हीकल का या हैवी मोटर व्हीकल का, तो वो यहाँ आप डाल दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर ठीक है, अगर आप डिमांड ड्राफ्ट लगा रहे हैं, अगर आप जनरल ओबीसी के कैंडिडेट से पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लगा रहे हैं तो उसका जो उसकी जो भी इन्फॉर्मेशन है, जो भी आप जहाँ से इशू कराया, जैसे बैंक से आप इशू करा रहे हैं तो उस बैंक का नाम देना है, कब इशू कराया है और ड्राफ्ट नंबर जो भी है वो देना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको इन्फॉर्मेशन देनी होगी। अगर आपका Airport में इसी डिपार्टमेंट में कोई भी मिलने वाला रिश्तेदार, कोई भी आपका भाई बहन हो, कोई भी चाचा ताऊ हो, जो भी अगर कोई काम करता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर दे सकते हैं, उसका नाम, किस पद पे है, कंपनी कौन सी है और उनका आपके साथ में संबंध क्या है, ठीक है, वो आपको देना है। उसके बाद में आपका पूरा प्लेस, आपकी डेट, जिस डेट पे आप सबमिट कर रहे हैं, आपका नाम और सिग्नेचर आपको देने हैं, ठीक है। बस आपको ये सब जानने के बाद में आपको ध्यान रखना है डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगा रहे हैं आप, जो भी आप डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं उनकी फोटोकॉपी ही आपको यहाँ पर सबमिट करनी होगी एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में। बाकी ओरिजिनल भी आपको लेके जाने होंगे, क्योंकि आपको वहाँ पर ओरिजिनल जो है चेक करेंगे, फोटोकॉपी से मैच करेंगे और ओरिजिनल आपको हाथों हाथ दे देंगे, फोटोकॉपी आपकी जमा हो जाएगी। तो यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट है, एप्लीकेशन फीस और स्कूल का लिविंग का सर्टिफिकेट, 10वीं की मार्कशीट, 12वीं की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की तीनों की तीनों मार्कशीट क्या है, पोस्ट ग्रेजुएशन की मार्कशीट, डिग्री का सर्टिफिकेट, डिप्लोमा कोर्स, आईटीआई अगर है लगा रहे हैं, जो भी लगा रहे हैं आप, वो आपका यहाँ पर सर्टिफिकेट मांगेंगे। पैन कार्ड का नंबर, आधार कार्ड का नंबर अगर आपके पास में है तो वो लगा दीजिएगा, ठीक है। इनकम सर्टिफिकेट आपका लगाना होगा, जो भी है आप सब लगा दीजिएगा। ड्राइविंग लाइसेंस भी है तो लगा दीजिएगा, अगर नहीं है तो छोड़ दीजिएगा, जो नहीं है वो छोड़ दीजिएगा, जो है वो लगा दीजिएगा, ठीक है। तो ये सब आपके लगाने होंगे और आपको सब सबमिट करने होंगे इंटरव्यू के समय। तो दोस्तों इस प्रकार आपको अप्लाई करना होगा इस वैकेंसी के लिए। कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much.